नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। सिपाही भर्ती परीक्षा कराने की तैयारी तेज। जैसे आपको जानकारी है कि जो सिपाही भर्ती थी वो पेपर लीक के चलते निरस्त हो गई थी, उसको सरकार अब जल्द से जल्द कराना चाहती है क्योंकि सरकार की किरकिरी पेपरों को लेकर बहुत ख़राब हो चुकी है, किरकिरी हो चुकी है और छवि खराब हो चुकी है। तो उत्तर प्रदेश पुलिस में सिपाही भर्ती की रद्द परीक्षा को दोबारा कराने की तैयारियां तेज की गई हैं। उत्तर प्रदेश policebharti व प्रोन्नति बोर्ड ने लिखित परीक्षा के लिए कंपनी के चयन की प्रक्रिया शुरू करने के साथ ही कोषागारों की रिपोर्ट भी मांगी है। इस बार पेपर लीक ना हो इसके लिए पूरी सतर्कता बरती जा रही है। कहीं कोई चूक या गड़बड़ी ना हो इसके लिए कोषागार में भी सुरक्षा के पुख्ता प्रबंध सुनिश्चित कराए जाएंगे, जिससे वहां प्रश्न पत्र सुरक्षित रखे जा सकें। सिपाही भर्ती परीक्षा को देखते हुए सभी पुलिस आयुक्त व एसएसपी, एसपी से उनके जिले के कोषागार के निरीक्षण कर कक्षों की संख्या, प्रवेश व निकासों निकासी के द्वारा द्वारों व सुरक्षा प्रबंधकों प्रबंधों को लेकर पूरी जानकारी देने को कहा गया है। कोषागार में प्रवेश परीक्षा के प्रश्न पत्र व अन्य सामग्री रखी जाएगी। इसके दृष्टिगत कोषागार में डबल लॉक सिस्टम, सीसीटीवी कैमरे, सशस्त्र पुलिस बल की तैनाती, सुरक्षाकर्मियों की ड्यूटी रोस्टर बनवाने, सभी प्रवेश व निकाय निकास द्वारों का की लॉगबुक बनवाने, फायर सुरक्षा उपकरण व अलार्म की व्यवस्था सुनिश्चित करने को भी कहा गया है। आरक्षी नागरिक पुलिस के साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर भर्ती के लिए अट्ठारह व उन्नीस फरवरी को हुई लिखित परीक्षा का पेपर लीक हो गया था। शासन ने चौबीस फरवरी को परीक्षा रद्द किए जाने का निर्णय किया है किया था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने छः माह के भीतर दोबारा लिखित परीक्षा कराए जाने का निर्देश भी दिया था। तो आप जानते हैं कि पेपर लीक के बाद सरकार की जो छवि खराब थी, तो सरकार ने तुरंत आदेश दिए थे कि छः महीने में दोबारा पेपर होगा। वो चीज़ें चुनाव में दिखी, रिजल्ट में दिखी। अब सरकार को अपनी छवि अगर सुधारनी है तो जितने भी पेपर फंसे हैं इनको जल्द से जल्द कराकर अपनी छवि सुधारने का मौका तभी मिल पाएगा, वरना मान के चलिए कि अगले विधानसभा चुनाव में सरकार को कड़ी निंदा इन पेपर लीक के चलते और इस खराब व्यवस्था की वजह से दिखनी पड़ेगी। कोई भी अपडेट आएगा वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और अपने मित्रों तक ज़रूर पहुंचाइए, क्योंकि जो सिपाही भर्ती पेपर के लिए जो तैयारी कर रहे हैं वो सोए ना, जाग जाएं, क्योंकि इस बार पेपर वाकई में जल्दी होगा। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।